सो हेलो गाइस तो welcome back my YouTube channel. तो गाइस आज आप लोगों के लिए मैं लेके आ गया हूँ आप लोगों की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि हम लोग अपना टेक्स्ट मैसेज सेंड करते हैं तो उसमें एक RCS करके आपका ऑप्शन आ जाता है और वहाँ पे आप लोगों के जो है लॉक आ जाती है बनकर। तो वो SMS क्या होता है, वो SMS दूसरी तरफ सेंड ही नहीं होता है। तो गाइस उस RCS की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो गई है। आज मैं उसको आप लोगों को बताने वाला हूँ कि RCS प्रॉब्लम जो है वो क्यों आती है और किस वजह से आती है और ये RCS प्रॉब्लम कहाँ से आप लोगों की ख़त्म हो सकती है। तो तो चलिए गाइस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए और अगर मेरे चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पे अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से दिखाना चाहता हूँ कि आप लोग देख लीजिए कैसे कहाँ पे प्रॉब्लम आती है। तो ये रहा गाइस मेरा जो है SMS वाला ऐप, इस मैं ऐप पे जाऊँगा और यहाँ से मैं आ, कुछ SMS जो है वो सेंड करने जा रहा हूँ। आप लोग देखते रहना, मैं आप लोगों को अभी दिखा रहा हूँ कि कहाँ पे ये प्रॉब्लम आती है। तो ये SMS हम गाइस अब इसको सेंड करेंगे और सेंड करने के बाद में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये लॉक बन के आ गया है। इस और जब ये लॉक बन के आ जाता है गाइस तो SMS जो है हमारा वो दूसरी तरफ सेंड नहीं होता है। वो गाइस इसके लिए मैं आज पूरी आप लोगों को जानकारी दूंगा। तो चलिए गाइस मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। आप लोगों के सामने ये मेरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग रही और स्क्रीन रिकॉर्डिंग में सबसे पहले गाइस क्या करेंगे हम अपने जो हमारा SMS वाला ऐप है, हम लोग सबसे पहले SMS वाले ऐप पे जाएंगे। तो SMS वाले ऐप पे जाने के बाद में गाइस अब हम लोगों को यहाँ पे क्या करना है, SMS वाले ऐप को ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद में गाइस यहाँ पे आप लोग देखते रहना, आपको सबसे पहले एक SMS करना है। तो चलिए गाइस मैं एक SMS करता हूँ। तो ये गाइस हमने SMS लिख दिया है और इस पर SMS भेज दिया है। अब भेजने के बाद में गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बन के आ गया है लॉक। अब गाइस हमको इस लॉक को क्या करना है, इस लॉक को रिमूव करना है या हटा देना है। तो सबसे पहले गाइस आप लोगों को ऊपर सबसे ऊपर आप लोगों को एक तीन बिंदी दिख रही होंगी कॉर्नर में, सबसे आप लोगों को तीन बिंदी दिख रही हैं, आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना है। और, और इस पर क्लिक करने के बाद में गाइस आप लोगों को कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद में आप लोगों को सबसे ऊपर एक ऑप्शन जो दिख रहा है डिटेल वाला, आप लोगों को उस डिटेल वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। और डिटेल वाले ऑप्शन पे गाइस क्लिक करने के बाद में आप लोगों को कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जो आप लोगों को ये इंटरफेस दिख रहा है गाइस, यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन दिख रहा होगा, वो ऑप्शन कौन सा है गाइस मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ओनली सेंड एज टेक्स्ट और ब्रैकेट में SMS और MMS, ये आप लोगों को एक ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो गाइस क्या करना है, इसका जो बॉक्स है वो अभी क्लोज है और आप सबसे ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे स्टेटस जो है इसका ऑन दिखा रहा है। तो अब करना क्या है गाइस, आप लोगों को इस बॉक्स को यहाँ से ऑन कर देना है और उसके बाद में गाइस आप लोगों का ऊपर जो स्टेटस दिख रहा है वो आप रूप अपने आप में ऑफ दिखाने लगेगा। जब गाइस ये बॉक्स ऑन हो जाएगा उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, आप लोग वापस जाएंगे और बैक जाने के बाद में आप लोग फिर वहाँ पे देख सकते हैं, SMS कर सकते हैं। तो चलिए गाइस मैं यहाँ पे SMS आप लोगों को करके यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख लीजिए कि अब किसी प्रकार का यहाँ पे कोई लॉक बन के नहीं आ रहा है। तो गाइस आप लोग इस प्रकार से क्या कर सकते हैं, अपने जो RCS वाला ऑप्शन है उसको यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं। बहुत आसान तरीका गाइस है और फिर उसके बाद में आप लोगों को इससे जुड़ी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल सकती है। तो उम्मीद है गाइस ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी और अगर आप लोगों को कुछ वीडियो नॉलेजफुल लगा हो, वीडियो इंटरेस्टेड लगा हो तो गाइस वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गाइस चैनल को आप लोगों को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है ताकि ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो आप लोगों को सबसे पहले प्रोवाइड होते रहें। तो चलिए गाइस मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।